हमारे साथ आसिफ अली जी हैं, होम्योपैथ के बहुत अच्छे मशहूर डॉक्टर हैं, दुनिया भर में इनके पेशेंट हैं जिनका वो इलाज भी करते हैं और दवाएं भी यहाँ से भेजते हैं, और उनकी जो चिकित्सा में जो उनका ज्ञान है, जो इल्म है, उससे लोगों को फ़ायदा भी होता है। लेकिन डॉक्टर, डॉक्टर अली साहब, homoeopathy में ये भी कहा जाता है, मुझे तो नहीं पता इसके बारे में, लेकिन लोग कहते हैं कि अगर कोई बच्चा पढ़, पढ़ाई नहीं कर रहा हो, पढ़ाई से डर रहा हो, तो उसका भी उसमें इलाज होता है। कुछ दवाएं होती है कि अगर कोई बच्चे, मैं पढ़ाई से अलग के बात कर रहा हूँ कि साहब ये बच्चे रोते बहुत हैं, तो हमें ये बताते थे कि homoeopathy में इसका इलाज है। अगर बच्चा कोई रोता बहुत है तो आप उसको शक्कर की दो गोली homoeopathy की दे दीजिए, उसका रोना कम हो जाएगा। पता नहीं कितना सच है, लेकिन मैं homoeopathy को जादू की दवा मानता हूँ। वो जब लगती है तो बिल्कुल बंदूक की गोली गोली की तरह सटीक बैठती है। लेकिन परीक्षा के मामले में, पढ़ाई के मामले में ज़रूर पूछेंगे कि आसिफ अली साहब कोई ऐसी ज़रूर कोई जादू की पुड़िया आप बता दें जिससे लोगों की एंजाइटी कम हो जाए, स्ट्रेस कम हो जाए और बच्चों का पढ़ाई में मन लगने लग जाए। आपकी राय?
Thank you very much Raghavendra ji, आपने एक बार फिर से मुझे बुलाया अपनी राय रखने के लिए इस टॉपिक पे। अभिषेक जी टेक्निकल एक्सपर्ट हैं, उन्होंने बहुत सारी चीज़ें क्लियर कर दी हैं। uh, मैं टेक्निकली इस चीज़ को तो नहीं बताऊंगा, लेकिन मैं ये बता सकता हूँ कि health वाइज, मेडिसिन वाइज और मैनेजमेंट वाइज इसको कैसे फॉलो किया जाना चाहिए।
जी।
देखिए, एक शेर है, गिरते हैं शहसवार ही मैदान जंग में, वो तिफ्ल क्या गिरेंगे जो घुटनों के बल चलें। तो एक जंग की तरह होता है और वही इंसान सफल होता है जो लड़ता है। तो लड़ाई ज़रूरी है। मैनेजमेंट का तरीका ये होना चाहिए कि जैसे कि अभिषेक जी ने बताया कि स्ट्रेस जो है वो ना सिर्फ बच्चे के लिए होता है, एग्ज़ाम टाइम पे पेरेंट्स और बच्चे दोनों इससे इफेक्ट होते हैं। तो उस वक्त के लिए सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि मैनेजमेंट के तौर पे माँ बाप को तैयार रहना चाहिए कि वो स्ट्रेस ना लें। होता ये है कि माँ बाप अपने सराउंडिंग देखते हैं कि दूसरों के बच्चे किस तरह से कर रहे हैं, क्या उनके एफर्ट हैं, क्या उनके परसेंटेज हैं, और वो बार बार अपने बच्चों को ये एहसास दिलाते हैं कि आपको इससे बेहतर करना है। और ये चीज़ उनके अंदर स्ट्रेस पैदा करता है, क्योंकि बच्चा फिर अपनी कैपेसिटी से ज़्यादा करने की कोशिश करता है, और जब वो अपनी कैपेसिटी से ज़्यादा करने की कोशिश करता है तो वो एंजाइटी में मुलव्विस हो जाता है और उसकी वजह से वो बीमार होना शुरू हो जाता है। इसे हम साइकोसोमैटिक डिसऑर्डर भी कहते हैं कि जब हम किसी चीज़ के बारे में बहुत ज़्यादा सोचते हैं, कि अभिषेक जी ने बताया कि हर इंसान उतना ही कर सकता है जितना उसकी कैपेसिटी है, तो उससे ज़्यादा करने की कोशिश या उससे ज़्यादा करवाने की कोशिश उसे बीमार कर देती है। तो जब भी हम किसी चीज़ के बारे में सोचते हैं, करते नहीं हैं, सोचते हैं अरे ये तो बहुत सारा सिलेबस है, टाइम बहुत कम रह गया है और इतना सारा सिलेबस है, और जब हम लगातार सोचते ही रहते हैं, करते नहीं हैं, तो एक वक्त आता है कि वक्त तो गुजर जाता है लेकिन वो काम नहीं हो पाता जो हमें करना है। तो उसकी वजह से बॉडी के अंदर कुछ हार्मोन रिलीज होते हैं, कॉर्टिसोल हार्मोन रिलीज होता है, वो स्ट्रेस हार्मोन होता है, और वो बॉडी के अंदर कुछ और चीज़ों के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। बच्चे ज़्यादा सोचने की वजह से बीमार हो जाते हैं और वो नहीं कर पाते हैं जो उन्हें करना चाहिए।
जी।
अब देखिए, अगर हम मेडिसिन की बात करें तो मैं इसलिए अवॉइड करता हूँ मेडिसिन देना बच्चों को कि थोड़ा बहुत स्ट्रेस तो होना चाहिए। अगर वो बिल्कुल ही फ्री हो गए, जब मैं कॉलेज में था तो मुझे अपने एग्ज़ाम का बहुत स्ट्रेस था।
बिल्कुल।
मैंने अपने सीनियर से डिस्कस किया, उन्होंने कहा कि डॉक्टर आसिफ, मैं आपको मेडिसिन तो दे सकता हूँ, लेकिन ऐसा ना हो कि आपके अंदर से स्ट्रेस बिल्कुल ख़त्म हो जाए और आप पढ़ाई करना ही भूल जाएं। तो थोड़ा बहुत स्ट्रेस तो ज़रूरी है, लेकिन उस वक्त जब एग्ज़ाम का टाइम आ गया है तो माँ बाप के लिए चाहिए, पेरेंट्स को ये चाहिए कि वो अपने बच्चों के सामने दूसरों के एग्जाम्पल देना बंद कर दें। सबसे इंपॉर्टेंट है कि वो बच्चे जो एग्ज़ाम देने वाले हैं वो इस तरह मैनेज करें कि उन्हें अपने पढ़ने के टाइम को कौन सा रखना है, खाने में क्या खाना है। सबसे इंपॉर्टेंट उनका खाना, सोना और पढ़ने का टाइम होता है। अगर वो मॉर्निंग में, अर्ली मॉर्निंग पढ़ना स्टार्ट करते हैं तो उस वक्त मूड सबसे ज़्यादा स्ट्रेस फ्री रहता है, काम रहता है और चीज़ें आसानी से।
लेकिन लेकिन डॉक्टर साहब, अब ये मुझे लगता है कि गुजरे ज़माने की बात हो गई कि लोग सुबह उठकर पढ़ें। ये बेशक सही है कि सुबह पढ़ना चाहिए, लेकिन अब मैंने देखा कि ये ट्रेंड है स्कूल से लेकर यूनिवर्सिटी के एग्ज़ाम तक के सारे बच्चे रात में पढ़ाई करते हैं और सुबह सोते हैं। अब इसी ट्रेंड को पॉजिटिव कैसे कर सकते हो, क्योंकि रात में अगर पढ़ने का ट्रेंड है, चाहे यूनिवर्सिटी हो चाहे स्कूल हो, वहाँ यही चल रहा है।
देखिए, ट्रेंड तो चल रहा है, लेकिन देखिए जब भी हम किसी भी कंपटीशन के बारे में सोचते हैं तो उसके एक्सपर्ट से पूछते हैं कि इसको कैसे क्रैक किया जा सकता है।
जी।
तो बच्चों के लिए मेरा ये मैसेज है कि अभी वक्त है, थोड़ा बहुत वक्त है आपके एग्ज़ाम के लिए, अपने टाइम शेड्यूल को चेंज करें। और क्यों चेंज करें, उसकी वजह यह है कि बॉडी के अंदर कुछ ऐसे स्टेरॉइड होते हैं जो बॉडी खुद सिक्रीट करता है। जैसे जब सूरज डूब रहा होता है, शाम का टाइम होता है, तो एक जो हार्मोन होता है वो ये कहता है कि now you have to sleep, अब आपको सो जाना चाहिए। अगर आप नहीं सोते हैं, उस वक्त पढ़ते हैं, तो आपकी, आप अपनी बॉडी से लड़ रहे होते हैं और बीमारियों को दावत दे रहे होते हैं। और एक जो होता है हार्मोन होता है वो आपको अर्ली मॉर्निंग में कहता है कि you have to wake up. अगर आप उस वक्त सो रहे होते हैं तो फिर आप अपनी बॉडी को किल कर रहे होते हैं।
जी।
तो अभी आपको अगर अपने परफॉर्मेंस को बेस्ट करना है तो आपको अपना टाइम शेड्यूल चेंज करना पड़ेगा। एक चीज ये हो गई। दूसरी चीज ये हो गई कि जिस तरह आजकल मोबाइल का यूज बढ़ गया है, लोग बाग रील्स, शॉर्ट्स ज्यादा देखना शुरू कर दिया है और लोग बाग ये सोचते हैं कि मैंने बहुत देर पढ़ लिया है, अब मैं एक काम करता हूँ, थोड़ी देर तक रील देख लेता हूँ। ये बिल्कुल वैसे ही है कि केले का छिलका अगर है और आपने उसमें पैर रखा है तो ये आप डिसाइड नहीं करेंगे आपको गिरना है कि नहीं गिरना है, आप गिरेंगे ही गिरेंगे।
जी।
तो आप दो मिनट के लिए, पांच मिनट के लिए रील या शॉर्ट्स नहीं देख सकते। जब आप देखना शुरू करेंगे तो आपका बहुत सारा वक्त जो है वो जाया हो जाएगा। इसलिए मोबाइल को मैनेजमेंट के तौर पे मोबाइल को आपको डिस्कार्ड कर देना है फॉर अर्ली, आगे के जो तीन चार महीने हैं उसके लिए।
बिल्कुल।
और खाने में सबसे ज़्यादा फ्रूट्स लेना है, सिट्रिक फ्रूट्स को अवॉइड करना है, ऐसे फ्रूट्स लेना है जिनमें कैलोरीज कम होती हैं, लेकिन ऐसी कैलोरीज होती हैं जो एनर्जी दे।
बिल्कुल।
तो एनर्जी ज़रूरी है, जब आप सोएंगे तब आप फ्रेश रहेंगे, जब आप सही फ्रूट्स लेंगे तब आप में एनर्जी रहेगी, और जब आपकी नींद प्रॉपर होगी तब आप काम रहेंगे और चीज़ों को बेहतर कर पाएंगे।
बिल्कुल। बिल्कुल। लेकिन एक बात ज़रूर मैं कि अगर जैसे आपने कहा कि कई बार बॉडी में इस तरह के केमिकल रिएक्शन होते हैं जिससे आदमी पढ़ाई से कई बार, जैसे आपने कहा कि हम ऐसी दवा दे सकते हैं कि आपका फियर कम हो जाए, डर कम हो जाए, लेकिन ऐसा नहीं कि डर बिल्कुल ही ख़त्म हो जाए। तो मैं ज़रूर बातचीत का अंतिम दौर में आपसे पूछूंगा, जैसे हमने शुरुआत में कोरोना के वक्त आपसे पूछा था, आपने कहा कि अगर विटामिन डी बॉडी में है, विटामिन डी और कैल्शियम है, तो फिर आप बीमारी से लड़ लड़ सकते हैं। और उसके बाद मैं देख रहा हूँ कि अब ज़्यादातर डॉक्टर विटामिन डी लिखना शुरू करने लगे हैं। ऐसा नहीं कि हमारी चर्चा से हर डॉक्टर को लगा कि विटामिन डी ज़रूरी बॉडी में, पहले वो बीमारी का इलाज करते थे, आजकल बॉडी को बीमारी से लड़ने के लिए काबिल बने वो तो विटामिन डी साथ में वो देते हैं। तो मैं ज़रूर चाहूँगा कि कोई एक आध दो ऐसी homoeopathy की चीज़ें हों जिससे स्ट्रेस या जो उनका फियर है वो कम हो। टिप्पणी, अगर कोई आपके पास ऐसा फार्मूला हो जो एंजाइटी से बचा पाए, वो अगर दवाएं आप शेयर करना चाहें तो ज़रूर शेयर करें, बहुत संक्षेप में। अली साहब।
देखिए, अगर आप मेडिसिन के बारे में बात करेंगे तो बेलाडोना और आर्सेनिक अल्ब कुछ मेडिसिन है जो एंजाइटी और इस तरह के स्ट्रेस में काम करती हैं। लेकिन ज़रूरी ये है कि जैसे बॉडी के अंदर स्ट्रेस होने की वजह से ये सारी चीज़ें होती हैं, स्ट्रेस में जो चीज़ काम करती है,
जी, आप दवा का नाम एक बार और रिपीट कर दीजिए।
बेलाडोना एंड आर्सेनिक अल्ब, ये दो मेडिसिन है जो एंजाइटी में काम करती हैं।
जी, ठीक,
लेकिन फ्रूट्स लेना ज़रूरी है, मल्टीविटामिन्स लेना ज़रूरी है, प्रॉपर सोना ज़रूरी है।
बिल्कुल। तो समय जी, समय की कमी है जी, समय की कमी है, फ्रूट्स दीजिए और दवाओं का नाम जिक्र कर दिया, बता दिया है। मैं दोनों मेहमानों को धन्यवाद करूंगा। अभिषेक जी आपका भी बहुत साधुवाद और डॉक्टर साहब आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद। ये चर्चाओं के दौरान अभी एक आध महीने हम और करेंगे ताकि एग्जाम शुरू होने के पहले लोग जितना बेहतर तरीके से बच्चों को समझा पाएँ, पढ़ा पाएँ, ताकि स्ट्रेस कम हो और एंजाइटी कम हो। बाखबर में आज सिर्फ इतना ही। कल किसी और मुद्दे पर बात करेंगे, तब तक बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए IND 24।